Hello students, welcome to online chemistry class. आज अपन जो चैप्टर नंबर फोर है उसका नेक्स्ट जो पार्ट है, जो bond अपन ने पढ़े थे, टाइप ऑफ जो बॉन्ड्स थे, उन्हीं में नेक्स्ट देखने वाले हैं। सबसे पहले आपको रिमेंबर होगा टाइप ऑफ जो बॉन्ड्स है वो थ्री टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट वाला कौन सा था? Ionic bond. Second है कोवलेंट bond और थर्ड है कोऑर्डिनेशन bond. कौन सा है? Coordination bond. तो सबसे पहले आज अपन बात करेंगे तीसरे टाइप का जो bond है वो कौन सा स्टूडेंट्स? कोऑर्डिनेशन bond. उसकी बात करेंगे, कोऑर्डिनेशन bond. आज थर्ड टाइप का अपना bond है कोऑर्डिनेशन है bond. कोऑर्डिनेशन bond का मतलब क्या होता है देखिए आप नॉर्मल तरीके से। bond का मतलब होता है टू इलेक्ट्रॉन्स। कितने होते हैं? Two electrons. एक bond का फॉर्मेशन करने में कितने इलेक्ट्रॉन्स रिक्वायरमेंट है? टू इलेक्ट्रॉन्स मस्ट भी होने चाहिए, तभी वह bond होगा। आयनिक हो सकता है, कोवलेंट। अब इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो किस टाइप से अगर अपने पास में है, जैसे मेरे पास में एक एटम है ए और एक एटम क्या है स्टूडेंट्स बी। इन दोनों के बीच में अगर मैं बॉन्डिंग कराता हूं तो bond अगर इस टाइप से बन रहा है, ये ए है और ये बी है, एक bond बनाने में टू इलेक्ट्रॉन्स चाहिए। एक इलेक्ट्रॉन अगर इससे आ रहा है, एक इलेक्ट्रॉन यहां से पार्टिसिपेट कर रहा है, तब तो बनेगा कोवलेंट bond. पर अगर ऐसा नहीं होता है, एक bond बनाने में जो दोनों इलेक्ट्रॉन्स है ये वाले, ये दोनों इलेक्ट्रॉन एक ही एटम से आते हैं, यानी एक ही एटम है वो दोनों इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करता है, एक ही एटम के द्वारा bond का फॉर्मेशन होता है। तो bond कौन सा कहलाता है? कोऑर्डिनेशन bond. यानी वन साइड जो bond होता है, वन साइड एटम के द्वारा जो bond फॉर्मेशन होता है, one side one side atom in one time, एक समय में एक ही एटम एक bond बनाता है, form bond, that is called coordination bond. कौन सा कहलाएगा? कोऑर्डिनेशन bond कहलाएगा। अब देखिए कोऑर्डिनेशन bond जो होता है जस्ट लाइक कोवलेंट bond की तरह होता है। किसके सिमिलर होता है? कोवलेंट bond वाले ही करैक्टर्स में होते हैं, बट यहाँ पर थोड़ा सा माइनर डिफरेंस है, वो आपको देखना है क्या करैक्टर होते हैं। इस वाले एटम में अगर बात करें तो यहाँ पर इन दोनों को देखें तो ए और बी के बीच में जो bond अपन ने बना, अगर इस टाइप से आप रिप्रेजेंट करें तो कैसे मालूम चलेगा कि ये कोवलेंट bond है कि कोऑर्डिनेशन bond है। कोऑर्डिनेशन bond को रिप्रेजेंट करने के लिए एक नोटेशन होता है इस टाइप से, एरो, ये वाला एरो है उसको यूज करते हैं।
इसको ये एरो इस टाइप से इस डायरेक्शन में भी हो सकता है। तो ये तो इसको रिप्रेजेंट करने का आपके पास में मेथड हो गया, या तो एरो इस टाइप से या एरो इस टाइप से एटम के बीच में लगाएंगे। जैसे इस वाले एटम में देखें ए एंड बी, इन दोनों के बीच में मैंने ये एरो रिप्रेजेंट कर दिया है, ये वाला। ये कौन सा bond है? ये है कोऑर्डिनेशन bond. ए और बी के बीच में कौन सा bond है? Coordination bond. ये तो आइडेंटिफिकेशन आपने इजीली कर लिया। ऐसे लिख दो उसको, ए और ये बी है, ऐसे भी तो रिप्रेजेंट कर सकते हो आप इसको। ये भी ए और बी है, ये भी कौन सा bond है स्टूडेंट्स? एरो देख करके बता सकते हैं कौन सा bond है। कोऑर्डिनेशन bond के अंदर ही एरो होता है, तो ये कौन सा bond कहलाएगा? कोऑर्डिनेशन bond यहाँ पर है। अब यहाँ पर देखिए दो वर्ड अपने पास में और हैं, एक होता है डोनर और एक होता है एक्सेप्टर। एक डोनर और एक क्या है? एक्सेप्टर। आप बताइए ए और बी एटम में से कौन डोनर है और कौन एक्सेप्टर है, क्या यहाँ पर बता सकते हो आप? यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पा रहा है कौन डोनर है कौन एक्सेप्टर है। यहाँ पर जो एरो है ये डिसाइड करेगा कौन तो डोनर है और कौन एक्सेप्टर है, यानी दो इलेक्ट्रॉन्स कौन सा एटम दे रहा है, ए दे रहा है कि बी दे रहा है, ये इस एरो की डायरेक्शन के आधार पे अपन डिसाइड करें। अब देखो एरो की डायरेक्शन ए से बी की तरफ है क्या, कौन से डायरेक्शन में? ए से बी की तरफ अपन जा रहे हैं तो डायरेक्शन कौन सा है? ए से बी की तरफ डायरेक्शन यहाँ पर है। तो जिसकी तरफ है अपन देखें तो जहां पर टेल होता है, टेल ये वाला पार्ट, और जहां पर ये हेड होता है एरो का, तो जो टेल वाला पार्ट होता है, बैक साइड वाला जो पार्ट होता है ये, और ए देखें ये तो क्या है? डोनर। क्या है ये? डोनर एटम। क्या है ये? डोनर एटम होता है। और जो एरो के जस्ट सामने की तरफ होता है, front of to arrow, arrow के जस्ट सामने की तरफ जो एटम होता है ये वाला, उसको बोलते हैं एक्सेप्टर। क्या बोलते हैं उसको? एक्सेप्टर एटम बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पर ए तो क्या है? डोनर है, और बी क्या है? एक्सेप्टर है। ये एक्सेप्ट कर रहा है किसको? इलेक्ट्रॉन्स को। बट यहाँ पर आके देखिए आप उल्टा हो गया। हो सकता है जैसे ए दिया तो इस टाइप से डोनेट कौन कर सकता है? बी भी डोनेट कर रहा है। तो यहाँ पर डोनेट कौन कर रहा है? बी। बी किसको डोनेट कर रहा है? ए को। तो ये तो क्या हो गया? डोनर। अब क्या हो गया ये? अब ये डोनर है। इस एरो के डायरेक्शन के आधार पे देख रहे हैं पर जहां पर ये एंडिंग हो रहा है एरो, उसके जस्ट सामने कौन सा कहलाता है? वो होता है एक्सेप्टर। कौन सा है? एक्सेप्टर। ये तो एक्सेप्ट कर रहा है इलेक्ट्रॉन्स को और ये डोनेट कर रहा है किसको? इलेक्ट्रॉन्स को। तो दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कौन कर रहा है? बी। और दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कौन कर रहा है? ए यहाँ पर कर रहा है। इसका मतलब क्या हो गया? डोनर और एक्सेप्टर दो वर्ड हैं, वो कौन से bond से जुड़े हुए हैं? कोऑर्डिनेशन bond के अंदर इनको यूज करते हैं। एक एटम डोनेटर होगा और एक ऐसा होगा एक्सेप्टर एटम यहाँ पर प्रेजेंट रहेगा। ओके, डोनर एक्सेप्टर ने जो bond अपने पास में बन गए, bond कौन सा कहलाएगा? कोऑर्डिनेशन bond. आइडेंटिफिकेशन करना आसान होता है। अब मैं बात कर रहा हूं कि कोऑर्डिनेशन जो bond है वो कैसे अपन रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कि एग्जांपल अपन लेते हैं। देखिए एग्जांपल है आपके पास में N H three plus B F three, ये दो आपके पास में कंपाउंड है, एक अमोनिया है और एक क्या है बी एफ थ्री। इन दोनों के बीच में अगर अपने को बॉन्डिंग करानी है तो कैसे बॉन्ड कराएंगे? कोऑर्डिनेशन जो bond होता है उसको बनाने के लिए एटम के पास में मस्ट भी क्या होना चाहिए, वो क्या कंडीशन है कि वो कोऑर्डिनेशन bond बनाएगा। पहली बात तो उसके पास स्टूडेंट्स ये होना चाहिए दो बिंदु, ये दो अपन जो डॉट लगा रहे हैं इसको क्या कहते हैं? Lone pair. क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? Lone pair. समझ लीजिए आगे जाके ये काम आने वाला है। इस डॉट दो इलेक्ट्रॉन को क्या बोल सकते हैं? Lone pair. क्या बोल सकते हैं? Lone pair. अगर मैं नाइट्रोजन की बात करूं तो इसके ऊपर एक लोन पेयर होता है। कितना होता है? एक लोन पेयर। ऑलवेज याद रखना है, नाइट्रोजन पर एक ही लोन पेयर प्रेजेंट होता है। ये मैंने लोन पेयर यहाँ पर लगा दिया, क्यों होता है इसकी बातें अपन आगे जाके इसको एक्सप्लेन करेंगे। एन एच थ्री के ऊपर एक दो इलेक्ट्रॉन आ गए, ये कहलाएगा लोन पेयर। क्या है ये? Lone pair. इसका मतलब कितने इलेक्ट्रॉन? Two electrons. ये है B F three, central atom कौन है? बी। जो एटम लो नंबर में होता है वो सेंट्रल एटम होता है, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लो होती है वो सेंट्रल एटम होता है, जिसका साइज जो होता है वो बड़ा होता है, बिग होता है, वो सेंट्रल एटम होता है। यहाँ पर सेंट्रल एटम कौन है? बोरॉन। यहाँ पर सेंट्रल एटम कौन है इसमें? नाइट्रोजन। कौन है? नाइट्रोजन। लोन पेयर किसके पास में? नाइट्रोजन के पास। बोरॉन के पास में कभी लोन पेयर नहीं होता है। ओके, तो नाइट्रोजन क्या करेगा? इस लोन पेयर को इस बोरॉन को देगा, यानी नाइट्रोजन जो होगा और जो बोरॉन होगा इन दोनों के बीच में बॉन्डिंग अपन कराना चाहते हैं, तो कैसे बॉन्डिंग कराएंगे? बाकी हाइड्रोजन इससे जुड़ रहे हैं, ये वाला तीन हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये वाला हाइड्रोजन। इस वाले में नाइट्रोजन के साथ भी तीन एटम जुड़ रहे हैं, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन। इन दोनों के बीच में बॉन्डिंग कैसी होगी? यहाँ पर अपन देखें तो इसके पास में क्या स्टूडेंट्स? लोन पेयर। जिनके पास भी लोन पेयर प्रेजेंट होता है वही कोऑर्डिनेशन bond बनाएंगे। लोन पेयर होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर लोन पेयर है, अगर ये लोन पेयर देखिए एक bond बनाने के लिए कितने एटम चाहिए आपको? दो एटम्स। कितने एटम होने चाहिए यहाँ पर? टू एटम्स आपको रिक्वायरमेंट है दोनों के बीच में एक लाइन बनाने के लिए, एक bond बनाने के लिए। इसके पास इलेक्ट्रॉन्स है क्या? इसके पास इलेक्ट्रॉन्स नहीं है। इसके वैलेंस शेल में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं और तीनों इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो बंध बनाने में काम आ चुके हैं bond में, एक दो और तीन bond बनाने में काम आ चुके हैं। इसके पास कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। इसके पास वैलेंस शेल में फाइव इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने होते हैं? नाइट्रोजन के पास में फाइव इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। आपको याद होगा तीन इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पर काम आ चुके हैं, वन इलेक्ट्रॉन, टू इलेक्ट्रॉन और थ्री इलेक्ट्रॉन्स। तो कितने रिमेन हो गए? टू इलेक्ट्रॉन्स इसके पास में अभी भी बचे हुए हैं, जिससे ये दो bond और बना सकता है कोवलेंट bond वाले, पर यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा है। ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ डोनेट कर दे इसके अंदर, अगर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आ जाए, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ और एक इलेक्ट्रॉन ये यहाँ, इस टाइप से, तो अगर यहाँ पर ये देखें तो इस टाइप से एक bond बन जाए, ये वाला bond, दोनों में कनेक्शन हो गया यहाँ पर, ये कनेक्शन ही क्या है, bond हो गया। अब bond कौन सा बनेगा, ये कोवलेंट bond जैसा हो गया, पर इलेक्ट्रॉन किसके यहाँ पर यूज हो रहे हैं, नाइट्रोजन के। इसका मतलब डोनेट कौन कर रहे हैं, नाइट्रोजन, इसलिए डायरेक्शन क्या लगाएंगे यहाँ पर, ये वाली डायरेक्शन, क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन कहाँ से आ रहे हैं, एक ही एटम नाइट्रोजन से बोरोन को पार्टिसिपेट किए जा रहे हैं तभी bond बन रहा है। इसका मतलब है इन दोनों के बीच में कौन सा bond बन रहा है, ये वाला bond है, ये कौन सा bond कहलाएगा स्टूडेंट्स, कोऑर्डिनेशन bond कहलाएगा। डोनेटर कौन है इसमें, डोनेट कर रहे हैं जिसके एरो के बैक साइड में यानी टेल के पास है वो डोनेट कर रहा है नाइट्रोजन। तो ये तो क्या है इसके अंदर, ये तो है डोनेटर, कौन है ये, डोनर, और ये कौन है स्टूडेंट्स, ये है एक्सेप्टर, कौन है, एक्सेप्टर, ठीक है। तो इस टाइप से अपन ने देखा ये डोनेटर और ये क्या है, एक्सेप्टर। ये जो bond बन गया, ये एरो मैंने यहाँ पर लगाया, कौन सा कहलाएगा, कोऑर्डिनेशन bond कहलाएगा। कौन सा bond है ये, कोऑर्डिनेशन bond इसको कहते हैं। Okay, that is called coordination bond. Okay, अब मैं बात करता हूँ दूसरा एग्जांपल और लीजिए, यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगी कि bond का मतलब और क्या है। देखिए नेक्स्ट एग्जांपल, नेक्स्ट एग्जांपल आपके पास में है, मैं कह रहा हूँ कि एन एच थ्री प्लस एक आपके पास में एच सी एल, क्या है, एच सी एल। ओके, इन दोनों के बीच में मुझे बॉन्डिंग करानी है, क्या करानी है, बॉन्डिंग करानी है। चलो मैं H plus ले लेता हूँ, H plus ion, N H three और H plus ion, इन दोनों के बीच में बॉन्डिंग करानी है, तो कौन सा bond बनेगा यहाँ पर देखो, एन एच थ्री के पास हमेशा एक लोन पेयर होता है, क्या होता है, एक लोन पेयर होता है। इसके पास कोई लोन पेयर है क्या, कोई नहीं है। पॉजिटिव आयन है क्या, केटायन है। ये इसके पास इलेक्ट्रॉन की एक्सेस है, इसके पास क्या है, पॉजिटिव का मतलब डिफिशियंसी है। ये वैलेंस सेल में इसके एक इलेक्ट्रॉन होता है, वो भी इसने लूज कर दिया, कोई इलेक्ट्रॉन इसके पास नहीं होता। अब ये दोनों के बीच में अगर बॉन्डिंग चाहते हैं कि ये जो नाइट्रोजन है वो किससे जुड़ जाए, इस H plus ion के साथ में bond बना ले, तो कैसे bond बनेगा, इसके पास में एक लोन पेयर प्रेजेंट है, इसके पास में कोई इलेक्ट्रॉन है ही नहीं। अब इलेक्ट्रॉन ही नहीं, दोनों इलेक्ट्रॉन ये देगा तभी तो एक bond का फॉर्मेशन होगा, क्योंकि एक bond बनाने में कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन्स। अब यहाँ पर देखिए ये bond बनाने में दो इलेक्ट्रॉन्स, इसके पास तो इलेक्ट्रॉन है ही नहीं, अगर एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से आता है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर होता, कोवलेंट bond बन जाता, पर यहाँ पर ऐसी कंडीशन नहीं है, इसके पास इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंसी है। तो क्या करेगा, ये वाला जो नाइट्रोजन होगा ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर डोनेट करेगा, तो यहाँ पर जो bond का फॉर्मेशन होगा वो इस टाइप से हो जाएगा। H के साथ में ये बॉन्डिंग हो गई, ये वाली बॉन्डिंग यहाँ से बन जाएगी। तो यहाँ पर देखिए तो अपने पास जो है एटम बन रहा है कि एन एच थ्री जो होता है, एन एच फोर प्लस जो आयन होता है, इस वाले में अपन ने देखा इसका फॉर्मेशन अपन ने कैसे किया है। एन एच थ्री के साथ में अपने H plus ion को यहाँ पर यूज किया है, N S H plus ion के बीच में बॉन्डिंग अपन ने कराई, N H four plus ion का फॉर्मेशन यहाँ पर किया, तो कौन सा bond बना यहाँ पर, एन एच थ्री और H plus ion के बीच में कौन सा bond है? Coordination bond. Donate कौन है इसमें? डोनर कौन है? नाइट्रोजन। कौन कर रहा है? नाइट्रोजन डोनेट कर रहा है। एक्सेप्ट कौन कर रहा है यहाँ पर? हाइड्रोजन एक्सेप्ट कर रहा है। तो ये तो डोनर एटम और ये कौन है? एक्सेप्टर एटम है। ये अमोनियम आयन का फॉर्मेशन यहाँ पर हो गया। तो N H four plus ion में अगर बात करें तो कौन सा bond यहाँ पर पाया जाता है? नॉर्मली अपन बात करें तो इसके अंदर कोवलेंट bond ही होता है, पर उसको कोऑर्डिनेशन bond बोला जाता है। किस टाइप से bond का फॉर्मेशन होता है वो अपन ने यहाँ पर देखा कि कौन सा तो कौन से डायरेक्शन में रहेगा, डोनेटर कौन सा रहेगा और एक्सेप्टर एटम कौन सा रहेगा। तो मोस्टली जो होते हैं कोऑर्डिनेशन bond, आयनिक bond जो होते हैं उनको अपन एक साथ कंपैरिजन करके देख लेते हैं कौन से वाले bond के अंदर क्या होने वाला है, कौन सा प्रोसेस यहाँ पर होता है। देखिए तीन टाइप के स्टूडेंट्स अपन ने bond पढ़े हैं यहाँ पर, और बॉन्डों को मैं एक बार रिवाइज आप लोगों को करा रहा हूँ कि आयनिक जो bond होते हैं, आयनिक जो bond होता है वो, जो कोवलेंट bond होता है वो, और जो कोऑर्डिनेशन bond होता है, इन तीनों में क्या सिमिलरिटीज हैं, क्या डिफरेंस इनके अंदर पाया जाता है, उनकी बातें अपन यहाँ पर एक दो पॉइंट के बेस पर देखते हैं। आयनिक जो bond होता है स्टूडेंट, सबसे पहले अगर बात करें तो आयनिक bond है, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स का एक्सचेंज होता है। किसका एक्सचेंज होता है? इलेक्ट्रॉन्स का एक्सचेंज होता है। और यहाँ पर क्या बनते हैं? आयंस। क्या बनते हैं? आयंस। एक बनता है केटाइन और एक क्या बनता है? एनाइन होता है। जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है वो तो केटाइन होता है, जो एक्सेप्ट करता है क्या कहलाता है? एनाइन कहलाता है। समझ गए बात है? तो यहाँ पर एक केटाइन बनेगा और एक क्या बनेगा? एनाइन का फॉर्मेशन यहाँ पर होता है। और इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स आने के कारण क्या बन जाएगा? यहाँ पर आयनिक bond का फॉर्मेशन हो जाता है। कोवलेंट bond में क्या होगा? दो एटम जो होते हैं, एक एटम ए है, एक एटम बी है, दोनों के अंदर इक्वल नंबर के अंदर इलेक्ट्रॉन का पार्टिसिपेट करते हैं, इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करते हैं एक bond का फॉर्मेशन करने में। अगर इक्वल पार्टनरशिप होती है, एक इलेक्ट्रॉन इसका होता है, एक इलेक्ट्रॉन इसका होता है, तो बनने वाला जो bond अपने पास में रहेगा ये वाला bond कौन सा कहलाएगा? कोवलेंट bond कहलाएगा। Okay, equal partnership. Coordination bond में क्या होगा? एक जो एटम होता है और बी जो एटम आपके पास में से कोऑर्डिनेशन bond कब बनेगा? ए वाले एटम के पास में अगर लोन पेयर है या बी के पास में लोन पेयर हो सकता है, दोनों में से एक एटम के पास लोन पेयर मस्ट भी है, होना चाहिए। अगर ए वाला एटम है वो बी वाले को डोनेट कर रहा है तो ये बनेगा कोऑर्डिनेशन bond, ये एरो होता है, इसको नोट किया जाता है। ए क्या कहलाएगा? डोनेट एटम कहलाएगा, और ए क्या कहलाएगा? एक्सेप्टर एटम कहलाएगा। समझ गए बातें? ये उल्टा भी हो सकता है, अगर बी के पास में अगर लोन पेयर प्रेजेंट है तो बी वाला जो एटम होगा वो लोन पेयर डोनेट करेगा किसको? ए वाले को, तो इसके एरो की डायरेक्शन क्या हो जाएगी? ये हो जाएगी। अब ये क्या हो जाएगा? ये बन जाएगा यहाँ पर एक्सेप्टर हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा यहाँ पर डोनर एटम हो जाएगा। समझ गए बातें? इस टाइप से अपन इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कौन सा कोऑर्डिनेशन bond होगा, कौन से वाला आयनिक bond होगा, ये प्रॉपर्टी अपन ने यहाँ पर देखी है। आयनिक और कोऑर्डिनेशन bond बनते कैसे हैं ये मैंने आपको यहाँ पर कंपेरिजन करके बताया स्टूडेंट्स। ओके, तो नेक्स्ट वाले में अपन देखने वाले हैं कि जो bond होते हैं bond अपन जो पॉइंट पढ़ रहे हैं केमिस्ट्री का बेस है, जो bond है उनके टाइप्स कितने हैं वो अपन ऑलरेडी देख चुके हैं यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक बेस के आधार पर। दूसरा टाइप जो अपन स्टार्टिंग में आपको याद हुआ अपन ने किया था वो था ऑर्बिटल ओवरलैपिंग के बेस पर। ऑर्बिटल ओवरलैपिंग के बेस पर जो bond होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? दो टाइप के। कौन से? सिग्मा bond और पाई bond. इनको अपन एक्सप्लेन करेंगे नेक्स्ट वाली क्लासों के अंदर कि सिग्मा और पाई bond होते हैं वो क्या होते हैं और कैसे बनते हैं, इनका फॉर्मेशन कैसे होता है, ये बातें अपन नेक्स्ट वाली क्लासों में करेंगे। साथ में अपन ये भी पढ़ेंगे आगे कि जो bond होते हैं उनकी क्या क्या प्रॉपर्टी होती है, आयनिक bond, कोवलेंट bond या कोऑर्डिनेशन जो bond अपन बना रहे हैं उन बॉन्डों में कौन कौन सी प्रॉपर्टियां पाई जाती हैं, मस्त उन्हें क्या क्या मेन जो फीचर होते हैं, कौन कौन सी उसकी डेफिनेशन होती है, bond लेंथ क्या होती है, bond ऑर्डर क्या होता है, bond एनर्जी क्या होती है, इनकी बातें, bond स्टेबिलिटी क्या होती है, ये तीन चार वर्ड हैं, इनको अपन अगले वाले वीडियो में क्लियर करने वाले हैं स्टूडेंट्स। ओके, तो आप इसको लगातार कंटिन्यू देखते रहिए वीडियो को। थोड़ा सा बेसिक फंडामेंटल है, जो पीछे वाला आपको पीरियोडिक टेबल है वो वाला थोड़ा सा माइंड में आपको उसको एक्टिव रखना है। एक्टिव तभी स्टूडेंट्स आप केमिस्ट्री से अपन यहाँ पर जुड़ पाएंगे। थोड़ा सा बेसिक चीजें अपन अगर यहाँ से लर्न करके इजीली तो पॉइंट टू पॉइंट अपन आगे जिस टाइप से इसके अंदर बढ़ रहे हैं, पीछे वाली क्लासें अगर अपने पास क्लियर हैं तो आगे वाली क्लासों को समझना ईजी है। और केमिस्ट्री का यही रूल है स्टूडेंट्स, ये आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि पीछे वाला जो पढ़ा हुआ पॉइंट है वो अगले वाले पॉइंट में हेल्पफुल होता है। तो पीछे वाले जो पॉइंट है अगर आपको वहां से क्लियर है तो आगे वाले पॉइंट्स को आपको अंडरस्टैंडिंग करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप इजीली उनको एक दो बार रिवाइज करेंगे तो इजीली आप यहाँ से उनको एक्सप्लेन कर सकते हैं। एक्सप्लेन करने के साथ साथ आप अंडरस्टैंडिंग भी कर सकते हैं। इसमें ज़्यादा रट्टाफिकेशन नहीं है, समझने वाली अंडरस्टैंडिंग वाली चीज़ें स्टूडेंट ज़्यादा हैं। तो थोड़ा सा आप माइंड को पीसफुली रख करके और एक एक चीज़ को डिस्क्राइब उसे समझने की कोशिश करें कि इसमें क्या माइनर डिफरेंस पाया जाता है, क्योंकि bond सब एक ही जैसे हैं और थोड़ा बहुत माइनर डिफरेंस होने के कारण उनकी नेचर क्या होगी अलग अलग टाइप से मिल जाती है। ओके स्टूडेंट्स, चलो नेक्स्ट वाले वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.